नमस्कार दोस्तों, एकविध और द्विविध चिकित्सा की बात अपन ने की थी। अब अपन उसके बाद करेंगे त्रिविध चिकित्सा की बात करेंगे। जी हाँ, तो सबसे पहले देवव्यापश्रय, युक्ति व्यपश्रय, सत्वावजय, अपकर्षण, प्रकृति विघात, निदान परिवर्जन, हेतु विपरीत, व्याधि विपरीत और उभय विपरीत चिकित्सा, लंघन, लंघन पाचन और दोषावसेचन चिकित्सा, अंत परिमार्जन, बहि परिमार्जन और शस्त्र प्रणिधान चिकित्सा। जी हाँ, तो ये पांच प्रकार की होती हैं। तो बेसिकली जो है मोस्ट जो इम्पोर्टेंट कहें या फिर अपन कहें जो मोस्ट जेन्युइन जिनको अपन माने तो वो बात अपन कर रहे हैं। इसके अलावा और भी आप देखोगे तो जो है राइटर्स हैं वो एक दो और घुसा देते हैं। तो ये पांच हैं, ये ऑथेंटिक हैं और सही भी हैं। जी हाँ, इसके बाद अपन आगे चलेंगे तो एक एक करके बात करेंगे अपन। सबसे पहले देवव्यापश्रय अपन देख रहे हैं, तो इसको अपन अगर मॉडर्न में देखें तो डिवाइन थेरेपी बोलते हैं। तो इसमें जैसे मंत्र जप हवन वगैरह करवाते हैं अपन, मणिधारण, मंगल पाठ, ठीक है, तो वो इन सब से जो चिकित्सा होती है जिसके अंदर औषधि का प्रयोग नहीं किया जाता, और या फिर अपन कहें कि दैवीय शक्ति जिसमें अपन कहते हैं कि चिकित्सा में इन्वॉल्व होती है। जी हाँ, तो इसको अपन बोलते हैं देव व्यापश्रय। युक्ति व्यापश्रय का मतलब होता है कि रेशनल थेरेपी या फिर युक्ति को अपन समझे तो सोच समझ कर की गई चिकित्सा, ठीक है, युक्ति से, योजना से। जी हाँ, तो सबसे पहले अपन देख रहे हैं कि दोष, प्रकृति, देश, काल आदि के बारे में विचार करके, मतलब अपन देखते हैं कि रोगी की कौन सा दोष प्रकुपित है, है ना, या फिर घटा हुआ है, प्रकृति कैसी है, है ना, देश काल वगैरह देखते हैं। इसके बाद, इसके बाद क्या करते हैं, उसमें उस हिसाब से जो है उसकी औषध योजना करते हैं और उससे जो है अपन चिकित्सा करते हैं। जी हाँ, तो ये हो गई युक्ति व्यपश्रय। इसके बाद में सत्वावजय, ठीक है, तो इसको साइकोथेरेपी बोलते हैं। सत्व का मतलब अपन जैसे अगर Ayurveda से समझें तो सत्व का मतलब कहीं ना कहीं अपन समझते हैं कि मन से लेते हैं, ठीक है। तो इसमें जनरली अपन ये कहते हैं कि सब मानसिक रोगों की चिकित्सा मान सकते हैं, या फिर जैसे कोई <clears throat> भ्रम हो जाता है ना किसी रोग होने का, इस प्रकार की, जैसे अपन कहें कि साहब अहितकर विषयों से मन को हटाकर की जाने वाली चिकित्सा, इसमें क्या होती है, इसमें मोटिवेशन वगैरह इस प्रकार की, जैसे डिप्रेशन का पेशेंट है तो उसको अपन समझाते हैं कि ऐसे नहीं है ये वो, तो अपन आमतौर पर देखते रहते हैं, तो उसको समझा के जो करते हैं सिर्फ पवित्र विचारों से, ठीक है, तो उसको अपन बोलते हैं सत्वावजय चिकित्सा। जी हाँ, इसके बाद अपन आगे चलते हैं, दूसरा सेट अपन देखते हैं। तो इसमें अपन बात करेंगे अपकर्षण, निदान परिवर्जन और प्रकृति विघात का। तो इसमें थोड़ा सा प्रकृति विघात पहले आता है, निदान परिवर्जन बाद में आता है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले बात करें अपन अपकर्षण की, तो अपकर्षण जो है फर्दर दो में डिवाइडेड रहता है, एक तो बाह्य अपकर्षण और एक आभ्यंतर अपकर्षण। अपकर्षण का मतलब क्या होता है? अपकर्षण का मतलब होता है कि निकालना, ठीक है, निकालना। तो किसी निदान को या फिर अपन कहें जिसकी वजह से अपने को कष्ट हो रहा है या फिर कोई, तो उस चीज़ को अपने को निकालना है। तो सबसे पहले बाह्य अपकर्षण मतलब कहने का मतलब ये है कि बाहर जैसे क्या क्या चीज़, जैसे मान लो अपन देख रहे हैं कि साहब कोई कर्मी हो गया, ठीक है, कंटक हो गया, जैसे कोई कांटा है ना, ग्रंथि है, कोई अर्बुद है, तो ये इस प्रकार के कोई शल्य हैं, उनको निकालते हैं किसकी मदद से, शस्त्र की मदद से या फिर मदद से या फिर किसी यंत्र की मदद से अगर उनको अपन बाहर निकाल रहे हैं तो उसको अपन क्या कहेंगे साहब, उसको कहेंगे बाह्य अपकर्षण। उसी प्रकार आभ्यंतर अपकर्षण में आभ्यंतर कौन सी, जनरली आभ्यंतर में तो दोषों की बात ही करेंगे, ठीक है, अंदर कौन दोष है, तो जैसे वमन आदि पंचकर्म में वमन करवाया, विरेचन करवाते हैं, वस्ती वगैरह का प्रयोग अपन कर रहे हैं, तो इनसे क्या किया, दोषों को जो बाहर निकालते हैं उसको अपन बोलते हैं आभ्यंतर अपकर्षण, मतलब अंदर की चीज़ को अपन ने बाहर निकाला। यहाँ पे कांटा जो था वो बाहर ही चुभा हुआ था, ग्रंथि जो थी वो बाहर ही थी, और अपन ने शल्य की मदद, ये जो शस्त्र यंत्र की मदद से अपन ने क्या किया, उसको बाहर निकाला, ठीक है। आभ्यंतर में अपन जनरली पंचकर्मों का प्रयोग करते हैं। इसके बाद अगला अपन बात करेंगे निदान परिवर्जन की। तो निदान परिवर्जन अपन पहले भी देखा था एक विध चिकित्सा में, तो उसमें क्या होता है कि रोग उत्पादक कारणों का परित्याग कर पथ्य का सेवन करना, ठीक है। तो निदान जो है, निदान का मतलब होता है कि साहब जो वो कारण जो रोग उत्पादन करते हैं वो अपन कहते हैं कि साहब उनको, उनका आप परित्याग, परित्याग कीजिएगा। तो अपन ने एग्जाम्पल भी लिया था। तो ये उसके अलावा अपन पथ्य सेवन करते हैं जो उस रोग की सिचुएशन में या फिर जो अपने आम जीवन के लिए है ना, तो जो पथ्य होते हैं उनका अपने को सेवन करना चाहिए। जी हाँ, इसको अपन निदान परिवर्जन बोलते हैं। इसके बाद प्रकृति विघात है ना, तो प्रकृति विघात का मतलब होता है कि साहब जो रोग की जो प्रकृति होती है, ठीक है, उसके विपरीत अपन चिकित्सा करते हैं। जी हाँ, तो रोग की प्रकृति के विपरीत गुणों वाली औषधि का प्रयोग करना, इसको बोलते हैं प्रकृति विघात। ये तीनों एक ही सेट है, ठीक है। जी हाँ, तो प्रकृति विघात भी जिस प्रकार से अपन ने देखा अपकर्षण दो प्रकार से होता है, तो प्रकृति विघात भी दो प्रकार से होता है कि साहब बाह्य और आभ्यंतर भेद से दो प्रकार से होता है। जी हाँ, तो बाह्य की अगर अपन बात करें तो इसमें क्या होता है कि साहब इसमें बॉडी के बाहर निकाला, जो विपरीत प्रकृति की जो औषधियाँ हैं वो बॉडी के बाहर लगाई जाएंगी। जी हाँ, रोग उत्पादक कारणों के विपरीत प्रकृति के लेप उपलेप आदि का प्रयोग इसमें करते हैं, ठीक है, इसमें अपन इंटेक नहीं कर रहे हैं। दूसरा है आभ्यंतर प्रकृति विघात की अपन बात करें तो रोग उत्पादक कारणों के विपरीत प्रकृति के दीपन पाचन संशमन आदि औषध का आभ्यंतर प्रयोग। जी हाँ, तो इसमें औषधि का क्या हो रहा है, आभ्यंतर प्रयोग हो रहा है, बॉडी के अंदर अपन इंटेक कर रहे हैं। जी हाँ, नेक्स्ट अपन बात देखेंगे, ये कंप्लीट कर चुके हैं अपन। अगली अपन बात करें तो इसमें तीन प्रकार हैं। सबसे पहले हेतु हेतु विपरीत चिकित्सा, व्याधि विपरीत चिकित्सा और उभय विपरीत चिकित्सा। हेतु विपरीत में बात करें अपन सबसे पहले, जी हाँ, तो मान लीजिएगा जैसे कि रोग उत्पादक निदान हो हैं, जैसे कि गुरु, स्निग्ध, शीत ये हैं, तो इनके अपन विपरीत करेंगे कौन से, अगर निदान निदानों के विपरीत जो हेतु है, ठीक है, जिसकी वजह से रोग हो रहा है, तो उनके विपरीत अपन कर रहे हैं। तो अगर गुरु अगर निदान है तो उसके विपरीत अपन लघु चिकित्सा कर रहे हैं, रुक्ष उष्ण आदि औषध का जो है वो अपन प्रयोग कर रहे हैं, या फिर उसके विपरीत जो है आहार द्रव्यों का अपन सेवन कर रहे हैं, तो उसको अपन हेतु विपरीत चिकित्सा कहेंगे। दूसरा व्याधि विपरीत, ठीक है, तो अपन इसमें क्या है, रोग के विपरीत चिकित्सा, जैसे कि अतिसार या रक्तस्राव में अपन क्या कर रहे हैं, स्तंभन चिकित्सा कर रहे हैं। तो अतिसार में क्या हो रहा है कि जो अपन कहें कि डायरिया वगैरह जो कुछ भी हो रहा है तो उसमें <clears throat> उसको रोकना अपन, ठीक है, तो उसमें रोकना स्तंभन चिकित्सा में क्या होता है कि स्तंभक औषधियाँ होती हैं जिसमें मल जो है वो इंटेस्टाइन में जो है ब्लॉक हो जाता है, रुक जाता है, जो डायरिया कंडीशन होती है वो नहीं होती है। जी हाँ, तो ये स्तंभन चिकित्सा हो गई, तो ये व्याधि, व्याधि विपरीत अपन देख पा रहे हैं। तीसरा उभय विपरीत, इसमें क्या होता है कि रोग अगर थोड़ा ज़्यादा है तो उसमें अपन समझ रहे हैं कि दोनों ही देनी पड़ेगी, हेतु विपरीत चिकित्सा भी करनी पड़ेगी और व्याधि विपरीत करनी पड़ेगी। जी हाँ, तो रोग व निदान दोनों के ही विपरीत गुण वाला हो, जैसे कि वातिक शोथ में अपन क्या कर रहे हैं, सबसे पहले शोथहर व वातनाशक दस मूल का जो है अपन क्या कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अपन आगे चलते हैं, अब नेक्स्ट अपन देखें तो इसमें है लंघन। तो जनरली ये तीनों जो लंघन, लंघन पाचन और दोष अवशेषण की बात करें तो ये अपतर्पण जो चिकित्सा होती है उसके ही भेद होते हैं, लेकिन ये भी त्रिविध हैं, तीन प्रकार से हैं, इसलिए अपन देख रहे हैं। तो सबसे पहले अपन लंघन की बात करें तो जब रोगी अल्प बल, ठीक है, लंघन कर रहे हैं तो अल्प बल होगा और साथ में अल्प दोष होगा, ठीक है, तो दोष भी कम है और बल भी कम है रोगी का, तो अपन उसमें अपन जानते हैं कि ऑलरेडी जो है बल कम है तो इसमें औषधि देने का तो सवाल पैदा ही नहीं होता, तो इसमें अपन जनरली उसको लंघन करवा देंगे, ठीक है। तो लंघन कराने से जाठराग्नि प्रदीप्त होता है। जनरली जैसे अपन देखते हैं कि मान लीजिएगा अपन लंच नहीं कर रहे हैं अपन, ठीक है, या फिर लंच की इच्छा नहीं हो रही है, ठीक है, या फिर अपने पेट में कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम चल रही है, तो अपन लंच नहीं करेंगे तो डिनर के समय क्या होगी, अपनी जाठराग्नि ऑटोमेटिक जो है वो क्या होगी, प्रदीप्त हो जाएगी और अपने को बिना किसी स्पेशल चिकित्सा के अपने को अच्छा लगेगा अगर अपन एक टाइम छोड़ के भोजन करेंगे तो उसमें जाठराग्नि जो है वो प्रदीप्त हो जाती है अपनी। अच्छा ठीक है, तो इसमें अपन ने कोई औषधि ली नहीं है तो ये लंघन हो गया, एक टाइम का अपन ने छोड़ दिया है, ठीक है। जनरली अपन देखते हैं उपवास वगैरह अपन करते हैं वो लंघन होता है, हालांकि अपन देखेंगे कि लंघन दस प्रकार का होता है तो अलग अलग प्रकार से होते हैं। जी हाँ, लंघन पाचन की अगर बात करें अपन तो मध्य बल और मध्य दोष, ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं थोड़ा बल भी है रोगी में और दोष भी थोड़ा अधिक है, अल्प नहीं है, थोड़ा ज़्यादा है, तो उस समय क्या कर रहे हैं, लंघन कराने के साथ साथ अपन क्या कर रहे हैं साहब, दोष पाचनार्थ औषधि भी अपन देंगे। जी हाँ, जैसे कोई भी दोष अगर कुपित हो रहा है तो उस दोष को पाचन करने के लिए अपने को साथ साथ थोड़ी थोड़ी औषधि भी दे देंगे, क्योंकि थोड़ा बहुत बल भी है रोगी में और दोष भी कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा है, तो उसके लिए सिर्फ लंघन से काम नहीं चलेगा। तो ये लंघन और पाचन की बात हो गई। दोष अवशेषण का मतलब वही होता है जो अपन पहले अपन देख रहे थे कि संशोधन वगैरह जिसमें अपन करते हैं, तो जब दोष बहुत अधिक बढ़े हों और रोगी बलवान हो, अपन ने पहले भी देखा था कि साहब बलवान रोगी में अपन संशोधन कर्म वगैरह करते हैं क्योंकि इसमें क्षीण हो जाती है अग्नि बहुत। जी हाँ, तो रोगी बलवान होना चाहिए, तो इसमें क्या होता है, प्रवर्ध दोषों को संशोधन द्वारा बाहर निकालना चाहिए, ठीक है। तो दोष अवशेषण में भी दोषों को जो है बाहर निकाला जाता है। इसके बाद अपन आगे बात करेंगे अंत परिमार्जन, बहि परिमार्जन और शस्त्र प्रणिधान, ये अपना पांचवा प्रकार है, ठीक है। तो अंत परिमार्जन का मतलब होता है कि शरीर के अंदर अपन ने क्या किया है, औषधियाँ दी हैं और उससे अपन ने ट्रीटमेंट किया है। जी हाँ, शरीर के अंदर औषध, पत्थे इत्यादि का इत्यादि को अपने प्रविष्ट करवाया है। जी हाँ, और रोग को दूर करने वाली चिकित्सा को अपन क्या बोलते हैं, अंत परिमार्जन। दूसरा है बहि परिमार्जन। तो इसमें क्या है, इसमें अपन ने क्या किया, इस सब औषध का बाह्य प्रयोग अपन ने किया है, जैसे कि अभ्यंग, स्वेद, लेप आदि। जी हाँ, तो इसमें अपन ने कहा कि साहब बाह्य प्रयोग किया है। जी हाँ, तो इसको अपन ने बोल दिया बहि परिमार्जन। जी हाँ, शस्त्र प्रणिधान, इसमें अपन ने कहा कि साहब शस्त्रों का प्रयोग किया है, फिर अपन ने चिकित्सा की है कि सेदन भेदन, तो इसमें अपन ने शस्त्र प्रयोग करके जो है चिकित्सा करते हैं, उसको अपन शस्त्र प्रणिधान करते हैं। तो ज़रूरी होता है कि ये नामों से अपन समझ जाएंगे, लेकिन ज़रूरी अपने ये होता है कि ये पांच के पांच जो सेट हैं वो अपने याद होने चाहिए। क्यों? त्रिविध चिकित्सा बहुत बार आता रहता है, ठीक है, महत्वपूर्ण रहता है काफ़ी, ठीक है। अच्छा, तो ये पांच ही प्रकार हैं, सफिशिएंट है। आप अगर ये पांच याद करते हो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये अभी अपन त्रिविध चिकित्सा की ही बात करेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने देखा। तो इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, आप चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो आप चाहो तो। इसके अलावा व्हाट्सएप पे ग्रुप्स हैं, उनको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। आप कमेंट कर दीजिएगा तो मैं आपको वहाँ से ज्वाइन करवा दूंगा, या फिर आप इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो, वहाँ से भी आपको ज्वाइन कर दिया जाएगा, ठीक है। और भी अगर कुछ होगा तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे कोई जानकारी आपको दे देंगे। जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।